बच्चों, आप लोगों को कहानियाँ अच्छी लगती हैं, है ना? तो चलो आज हम आम की कहानी, जो कि एक चित्र कथा है, उसे सुनते हैं।
नेहा आम के पेड़ के नीचे से गुजर रही थी तो उसने एक कौवे को काव काव करते सुना। जैसे ही वो ऊपर की ओर देखी, उसे पेड़ पर पका हुआ एक आम दिखा। उसने सोचा, क्यों ना इसे तोड़ा जाए। उसने अपने भाई को बुलाया और पका हुआ आम दिखाते हुए उसे तोड़ने को कहा। उसके भाई ने आम पर गुलेल का निशाना साधा। पेड़ पर बैठा कौवा उन्हें ध्यान से देख रहा था। जैसे ही आम टूटा, कौवे ने अपने चोंच से आम लपक लिया। दोनों भाई बहन कौवे को आम ले जाता देख उदास हो गए। आगे बढ़ते ही कौवा मधुमक्खियों के छत्ते से टकरा गया। मधुमक्खियां कौवे को डंक मारने लगी। आम कौवे के घोंसले में जा गिरा। पेड़ पर बैठी गिलहरियों ने आम देखा। एक गिलहरी ने घोंसले से आम उठा लिया। इतने में घोंसले में जो अंडे थे वे टूट गए और उनमें से बच्चे निकल आए। सारे बच्चों ने एक साथ काव काव का शोर मचाना शुरू कर दिया। गिलहरी के हाथों से आम छूट गया और नीचे गिर गया। अरे, आम कहाँ गिरा? आम गिरा एक आदमी के पगड़ी पर। नेहा ने भागकर आम उठा लिया और खुश होकर आम को देखने लगी और उसका भाई खुश होकर उसके गुलेल को देख रहा था।
तो बच्चों, यही थी आपकी आज की कहानी, आम की कहानी। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा।